कल भाजपा के कुछ नेताओं ने कहा कि केजरी वाल आतंक वाली है मैंने आज तक अपने देश के लिए तन, मन, धन, सब कुछ कुर्बान कर दिया है पिछले पांच साल जब से हम सरकार में हैं दिल्ली के एक-एक बच्चे को मैंने अपना खुद का बच्चा मानके उसके लिए अच्छी शिक्षा का इंतिजाम किया क्या इससे मैं आतंकवादी बन गया दिल्ली के किसी भी घर में कोई भी बिमार हुआ मैंने उसके लिए दवाईयों का टेस्ट का ओपरेशन का इंतिजाम किया क्या कोई आतंकवादी ये सब करता है दिल्ली के जितने बुजूर गये उनसब के लिए मैंने तीर ख्यात्रा का इंतीजाम किया लग-लग जेगे उनको तीर ख्यात्रा के लिए भेजा इस से क्या मैं आतंकवादी बन गया दिल्ली के रहने वाले जितने हमारे सिपाही हैं जो बॉर्डर के उपर लड़ते हैं और शहीद हो जाते हैं उनके शहादत के बाद मैंने उनके परिवार का खयाल रखने का काम किया क्या कोई आतंकवादी ये सब करता है आज तक अपने जीवन में मैंने कभी अपने बारे में कुछ नहीं मांगा अपने बारे में कभी कुछ नहीं सोचा अपने परिवार के बारे में कभी कुछ नहीं सोचा जब भी ज़रूरत पड़ी, अपना सब कुछ, तन, मन, धन और यहां तक की जान भी इस देश के लिए कुर्बान है जब IIT से पढ़के निकला था, IIT खड़तपूर देश का बहुत बड़ा इंस्टिटूट माना जाता है मेरे नंबर बहुत अच्छे थे, मैं चाहता तो विदेश जा सकता था, मेरी क्लास में बहुत सारे लोग विदेश चले गए, लेकिन मैं देश में रुका था क्योंकि मैं चाहता था, मैं समझता था कि इस देश को अगर ठीक करना है, तो हम ही को ठीक करना है कई लोगों का ये मानना था कि हमारे देश में तो ये कमी है, हमारे देश में तो वो कमी है कोई यूएस से चला गया, कोई कहीं चला गया लेकिन मैं चाहता, मैं भी जा सकता था, मैं नहीं गया उसके अदिंकम टैक्स कमिशनर की नौकरी छोड़े ब्रश्टाचार के खिलाफ आंदोलन में हिस्सा लेने के लिए इस देश के सबसे बड़े ब्रश्टाचार के खिलाफ आंदोलन में हिस्सा लिया क्या कोई आदंकवादी करता है देश के बहुत बड़े-बड़े बहुत शक्तिशाली लोगों के भृष्टाचार को मैंने उजागर किया जिसका काफी खाम्याजा भुगतना पड़ा मुझे कितने केस हुए मेरे उकर कभी आतंकवादी ये सब करता है मैं डाइबिटीज का मरीज हूँ डाइबिटीज का मरीज अगर तीन-चार घंटे इंसुलिन लेता हूँ दिन में चार बार इंसुलिन लेता हूँ अगर डाइबिटीज का मरीज तीन-चार घंटे कुछ ना खाए और इंसुलिन पे है तो वो कॉलाप्स कर जाता है, उसकी शुगर बहुत डाउन हो जाती है, उसकी मौत हो जाती है, ऐसे में दो बार मैंने देश के ब्रष्टाचारियों के खिलाफ अंशन किया, एक बार पंदरा दिन का अंशन किया, एक बार दस दिन का अंशन किया, सबी डॉक्टरों ने कहा था कि केजरिवाल 24 गंटे से ज़्यादा जिन्दा नहीं रहेगा देश के लिए अपनी जान कुर्बान की मैंने जान कुर जान तक दाउं पे लगाई मैंने और पिछले पांच साल के अंदर इन सब लोगों ने मिलके मुझे प्रताड़ना देने में कोई कसर नी छोड़ी मेरे घर पे रेड़ कराई मेरे ओफिस में रेड़ कराई मेरे उपर केस पे केस कर दिये जो ये कर सकते थे वो सब किया मैं अतंकुआ दी कैसे हो गया कल शाम को जब घर गया तो मेरे माबाप मेरा इंतिजार कर रहे थे मेरे माबाप मेरे साथ रहते हैं तो और शाम को जाके थोड़े दिर उन से बैठ के पूरे दिन की बात करता हूँ उनको बहुत दुख हो रहा था उनका यही कहना था कि उनका बेटा कटर देश भगता है उनका बेटा आतंकवादी नहीं है मैरे पिछले पांच साल में दिल्ली वालों का बेटा बनके उनके परिवार की जिम्मेदारी उठाने की कोशिश की है आज मैं ये निरने दिल्ली के लोगों के उपर छोड़ता हूँ कि वो मुझे बेटा मानते हैं मुझे अपना भाई मानते हैं कि वो मुझे आतंकवादी मानते हैं भाजपा के नेपाओं के इस बयान से बहुत लोग आहत हैं और इस पूरे मामले पर चुनावायोग को सकती से निपटना चाहिए ये दिल्ली के उन दो करूण लोगों का अपमान है जिन के लिए उनका बेटा बनके अर्विन केजरिवाल जी ने पिछले पांच वरसों में उनकी सेवा की है आज ऐसे वेक्ति को भाजपा वाले आतंक वादी कह रहे हैं इस पूरे प्रक्रण को लेके इस पूरे विसाई को लेके मैं और पंकज गुटा जी चुनावायोग जा रहे हैं सी सी महोदे से मुलाकात करने उनसे शिकायत करने के लिए अभी तक उन्होंने समय नहीं दिया है वहां इंतजार करेंगे हम लोग जब समय देंगे तो उनसे मिलकर इस पूरे घटना की जानकारी उनको देंगे और उस पर सक से सक कारवाई परवेश वर्मा मनोस्तिवारी भाजपा के नेताओं के खिलाफ भाजपा वालों के खिलाफ किया जाया है दाखबरदार हिंदी नियूस चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए दाखबरदार हिंदी नियूस चैनल को लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें और अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो फेस्बुक पेज को लाइक करें धन्यवाद